हेलो एवरीवन, मैं अनुज कुमार सिंह SHIKSHA DHAM से। Very very good morning. Morning का टाइम है और मॉर्निंग या टाइमिंग आपको दिख रहा होगा, दस बजे का टाइम है और आप सभी के लिए एक वीडियो बनाने जा रहा हूँ। वीडियो बनाने का पर्पस क्या है, काफ़ी सारे पर्सन, काफ़ी सारे स्टूडेंट, काफ़ी सारे आ, लोग कंफ्यूज हैं। क्यों कंफ्यूज है सर? क्योंकि एसओएल ने जो डेट शीट निकाला है, SPECIAL CHANCE B.COM honours के लिए डेट शीट आ चुकी है, अक्टूबर नवंबर में एग्ज़ाम है। तो जो डेट शीट निकाला है कुछ इस तरीके से है। आपका डेट शीट सेवेंटी थ्री से सेवेंटी एट का एक अलग है, सेवेंटी नाइन से फोर का अलग है और फाइव से फिफ्टीन का अलग है। कुछ पर्सन इस बात को लेके कंफ्यूज है, सर ये एज के हिसाब से निकाला गया। नहीं नहीं, एज के हिसाब से नहीं है। यहाँ पे सिलेबस कुछ और था, यहाँ पे कुछ सिलेबस, तो उसके सिलेबस के अकॉर्डिंगली निकाला गया है। तो आप लोगों को SPECIAL CHANCE मिला है, ज़रूर बेनिफिट उठाइए। मैं जितना समझ पाता हूँ, मैं आ, मतलब कि किसी से मैंने पूछा नहीं, किसी ने मुझे बताया नहीं, जो मैं एक इंटरनली सोच रहा हूँ। काफ़ी बच्चों ने भरा है SPECIAL CHANCE के लिए और मैं मान के चलूँ टेन से फिफ्टीन परसेंट स्टूडेंट हो सकते हैं या फोर्टी थर्टी परसेंट जिनका के SPECIAL CHANCE की वजह से फ़ायदा हुआ है और वो अपने जॉब के लिए पे एग्ज़ाम देंगे। दूसरा कुछ है जो कि अपने एक होता है ना कि रेस्पेक्ट के लिए कि मैंने भी डीयू से ग्रेजुएशन करा है और मेरे पेपर वो है। तो पहली बात, आप जब एग्ज़ाम में जाएंगे सब आपके एज के बराबर की होंगे, कुछ मुझसे भी बहुत बहुत सीनियर होंगे, कुछ ओल्ड एज भी होंगे। सभी को मैं बोलना चाहता हूँ, यहाँ पे आप लोगों के साथ दो मैं समझ सकता हूँ सामना हो सकता है, फेस कर रहे होंगे। पहला, सर जो हमने फॉर्म भर दिया लेकिन हम पढ़ क्या पता नहीं चल रहा, सिलेबस कहीं अवेलेबल नहीं है, कहाँ मार्केट में क्या टॉपिक था, कभी पहले पढ़ा करता था अब तो याद ही नहीं आ रहा। तो उसके लिए सोल्यूशन ये है, सर आप जाइए शिवदास डॉट इन पे, इनसे कांटेक्ट करिए। सर हार्ड कॉपी नहीं भिजवा सकते तो आप पीडीएफ प्रोवाइड कर दीजिए। इनके पास पूरा पेपर होता है 1948 से लेके इनके पास अवेलेबल, तो इनसे एक बार रिक्वेस्ट करेंगे तो डेफिनेटली आपकी हेल्प हो पाएगी। अब दूसरी बात आती है सर प्रैक्टिकल क्वेश्चन की। सर प्रैक्टिकल क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो प्रैक्टिकल क्वेश्चन ऑल्सो वहाँ मिल जाएंगे, लेकिन उसके थोड़ा सा आप भी जानते हैं कि पढ़ना पड़ेगा, समझना पड़ेगा। यूट्यूब के ऊपर मैंने सारी के सारी वीडियो डाली हुई है, सारी वीडियो जो मैं पढ़ाता हूँ, जो हमारे पास ट्यूटर है वो पढ़ाते हैं, वो सारी वीडियो डाली है। आप यूट्यूब पे फ्री ऑफ कॉस्ट कर सकते हैं। लेकिन जहाँ तक मैं समझ सकता हूँ कि आप स्टडी से इतने दिनों से अनटच है तो अगर आप वो चीज़ें ढूंढ के ही कर लेंगे तो फ़ायदा मतलब कि फ़र्क क्या रहेगा, फिर तो आपने कर ही लिया। तो इसलिए मैंने इस बार क्या कोशिश किया है कि जो प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है, जैसे कॉस्ट अकाउंटिंग है, मैथ्स है, या फिर स्टैट्स है, या फिर आपका कॉर्पोरेट अकाउंटिंग है, चाहे आपका मान लेते हैं फाइनेंशियल, कुछ जितने भी अकाउंट्स के सब्जेक्ट्स हैं जो मैंने क्लासेस बना पाया मैं, वो आपको सारा का सारा टू फोर्टी नाइन रुपीज़ में मैं प्रोवाइड करने जा रहा हूँ। प्रैक्टिकल जो हमारे एप्लीकेशन पे अवेलेबल है टू फोर्टी नाइन। मैं अगेन कह रहा हूँ, मैं कोर्स मेरा मुद्दा नहीं है, मेरा मुद्दा है कि आपको जो SPECIAL CHANCE मिला है आप ज़रूर एक कभी ना कभी बताइए कि हम पास हो गए, और बहुत अच्छा मुझे भी फील होगा कि चलो मैं मदद कर पाया, आपसे छोटे होते मैंने आपकी हेल्प की। तो 249, 249 का मैंने जिसका कोर्स, दो कोर्स, तीन कोर्स जो अवेलेबल है कोई भी लीजिए 249। सर 249 आप क्यों ले रहे हो? मैंने बोला एप्लीकेशन पे सारा फ्री नहीं हुआ हो सकता, क्योंकि कुछ कमीशंस हैं, टैक्स हैं, काफ़ी सारी चीज़ें होते हैं। मैं इन चीज़ों से खुद ही बचने की कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन क्या करें। एक स्टूडेंट जब एनरोल होता है ना, एनरोल होने के बाद जब कोई भी कोर्स खरीदता है तो स्पेसिफिक सर्वर उनके लिए कोई ऑक्यूपाई होता है, स्पेशली फीचर्स होते हैं उनको, सारी चीज़ें होती है, वो सर्विस मैं 249 मान के चलता हूँ कि कॉस्ट आता ही आता है। उसके बाद भी अन्य खर्चे वो तो छोड़िए, वो सारी चीज़ें हम बात नहीं कर रहे हैं। तो 249 में मान लेते हैं जिसकी कॉस्टिंग में और कॉर्पोरेट बैक था ई आर, वो अब कैसे पढ़े, 249 में लीजिए, सारी वीडियोस आपको सिस्टमेटिक मिलेंगे विद बुक के नोट्स के साथ मिल जाएंगे आप। बस मैं आपको लोगों के लिए ये कर सकता हूँ बस। अब आपके डेट शीट कहाँ से मिलेगा ये भी मैं बता देता हूँ। डेट शीट देखिए, यहाँ ध्यान से देखेंगे ना तो डेट शीट आया हुआ है, और डेट शीट की मैं बात करूँ तो वेबसाइट देखिए एग्ज़ाम डी यू, मैं वेबसाइट का लिंक दे दूंगा और डेट शीट पे जाएंगे। जैसे अगर मैं इसको नीचे करूँ ना तो आप देखिए यहाँ पे डेट शीट, इस वेबसाइट पे जाएंगे, ऐसा कुछ इंटरफेस खुलेगा, डेट शीट पे जाएंगे, ये डेट शीट खुल जाएगा आपका, ठीक है। डेट शीट में एज वाइज है, वही मैं सोचूं कैसे बता रहे हैं। तो ये वाला ऊपर वाला जो पोर्शन है ना, ये सिर्फ B.COM ऑनर्स के लिए है, तीन पार्ट। जिसका इस टाइम पे सिलेबस था उसका ये है, जिसका इस टाइम पे सिलेबस था ये, जिसका सिलेबस के अकॉर्डिंग है, एज के हिसाब से नहीं है। कुछ ने पूछा तो मैं बता, ठीक है। ये आपका सिलेबस है, डेट शीट डाउनलोड करिए, अच्छे से पढ़िए, और अच्छे से पढ़ने के बाद फिर आप टू बी कंटिन्यू करिए। और साथ के साथ बिल्कुल मैं कि आप लोगों की हेल्प जितना मैक्सिमम कर पाऊँ यूट्यूब के माध्यम से भी और एप्लीकेशन के माध्यम से भी, मेरी कोशिश यही रहेगी, क्योंकि बहुत सारा काम है जो पहले से ऑलरेडी एग्जिस्टेंस में स्टूडेंट है उनको भी सर्विस देनी है।
नोट थोड़ा सा मेरे पास कंजेस्टेड रहता है, लेकिन मैं फिर भी आप लोगों की ज़रूर कोशिश करूँगा। बस आज की वीडियो का यही पर्पस था। होप आपको ये वीडियो थोड़ी और मैं चाहता हूँ कि आप सभी डिग्री लें और अपने जो एक है ना कि अंदर से फील सा आता है कि यार मैंने भी ग्रेजुएशन किया डीयू से, एक की वजह से रुक गया था, तो वो नहीं आएगा। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर और इसी तरीके से फिर हम आगे पढ़ते रहेंगे।